बच्चों नमस्कार, आओ करें और सीखें भाग संख्या 140 में आज हम सीखेंगे कोण की माप का अनुमान लगाना। बच्चों पहले प्रश्न को पढ़ते हैं और समझते हैं। आपके स्कूल में रैंप बना होगा, रैंप को देखिए और अनुमान लगाइए कि यह कितने अंश के कोण पर बनाया गया है। बच्चों इस चित्र में आपको एक रैंप की आकृति दिखाई जा रही है। यही लगभग आकृति हमारे स्कूलों में होती है। बच्चों अब हम इस रैंप की आकृति को देखते हैं कि यह रैंप की आकृति किस प्रकार से बनी हुई है। तो बच्चों हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि यह रैंप की आकृति न्यून कोण पर बनी हुई है, अतः हम कह सकते हैं कि यह रैंप न्यून कोण से बना हुआ है। बच्चों अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, यह कोण कितने अंश का है। बच्चों आपको चित्र में एक त्रिभुज दिख रहा है। त्रिभुज में सामने वाले कोण में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। बच्चों यह जो सामने कोण दिख रहा है यह हमें स्पष्ट रूप से न्यून कोण दिख रहा है, अतः हम उत्तर में न्यून कोण लिखेंगे। बच्चों अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं। कक्षा में दरवाजे के पल्ले को धीरे धीरे खोलते हुए पल्ले के निचले किनारे और चौखट के बीच बनने वाले कोण को देखिए और लिखिए किस स्थिति में नंबर एक न्यून कोण बना है। बच्चों हमें पहली स्थिति प्राप्त करने के लिए सबसे पहले पल्ले को हम एक चौथाई से कम भाग को खोलेंगे तो यह न्यून कोण बनेगा। अब हम बच्चों दूसरी स्थिति प्राप्त करने के लिए अर्थात समकोण किस प्रकार से बनेगा इसे ज्ञात करने के लिए हम पल्ले को एक चौथाई भाग खोलेंगे तो निश्चित रूप से यह समकोण बनेगा। अतः बच्चों हम उत्तर में न्यून कोण की स्थिति में संपूर्ण कोण का एक चौथाई से कम भाग खोलेंगे तथा समकोण की स्थिति में संपूर्ण कोण का एक चौथाई भाग दरवाजा खोलेंगे तो समकोण बनेगा। बच्चों अब हम अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है, नीचे एक बॉक्स में कुछ बिंदु बने हैं, किन्हीं भी तीन बिंदुओं को मिलाते हुए दो समकोण, दो न्यून कोण, दो अधिक कोण बनाकर उनके आंतरिक भाग रंगीन कीजिए। बच्चों हमने नीचे दिए हुए बॉक्स में दो समकोण, दो न्यून कोण और दो अधिक कोण बनाए हैं और उन्हें अलग-अलग रंगों से कलर किए हैं। बच्चों हमने समकोण को लाल रंग से, न्यून कोण को पीले रंग से तथा अधिक कोण को काले रंग से कलर किया है। बच्चों आप भी दो समकोण, दो न्यून कोण और दो अधिक कोण बनाकर इनके आंतरिक भागों को किसी भी कलर से कलर कर सकते हैं। बच्चों अगला प्रश्न है, घड़ी में कांटों को देखकर बताइए कि वे कितने बजे लगभग 180 अंश का कोण बनाते होंगे? बच्चों, सबसे पहले हम घड़ी के चित्र को देखते हैं और हम स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि छः बजे घड़ी की सुइयां एक दूसरे से विपरीत ओर होती हैं, अर्थात सरल रेखा में होती हैं, अतः छः बजे 180 अंश का कोण बनाते हैं। इसी प्रकार से सात बजकर पाँच मिनट में 180 अंश का कोण बनता है तथा आठ बजकर दस मिनट में 180 अंश का कोण बनता है। इसी प्रकार नौ बजकर पंद्रह मिनट में 180 अंश का कोण बनता है और दस बजकर बीस मिनट में भी 180 अंश का कोण बनता है। इसी प्रकार ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट में 180 अंश का कोण बनता है। इस प्रकार से आगे और भी 180 अंश के कोण बनते हैं। बच्चों धन्यवाद, आज इतना ही। अगले वीडियो में हम जल्द से जल्द मिलेंगे। आपसे एक अनुरोध है, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।